एन्टी ए यूजी शनेक्ट यानि निमिजिनेक्ट ये टोपिक करना हमाले बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना और आगे हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरह से इसमें से कोश्चन आये हैं आगे की वीडियो में दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमारा पेड़ कोर्ष भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टड़ी नोट्स देते हैं त्योटिकल वीडियो देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्ड येर को लेंगे इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मोक टेस्ट देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा पेड़ कोर्ष जोइन करना तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाट्सप नंबर पर कॉंटेक्ट कीजिए तो सबसे पहले हम सिंपल रिसर्च के स्टैप देखते हैं कि जो हमारी समाने रिसर्च है वो किस तरह से होते हैं उसके क्या क्या स्टैप होते हैं और इसमें से काफी बार कोश्चन आते हैं दोस्तों यह हमें बहुत अच्छे से करना जरूरी है तो चलिए हम देखते हैं कि सिंपल रिसर्च उसके क्या क्या स्टेप होते हैं अब इसमें देखे सबसे पहली जो चीज आती है दोस्तों सिंपल रिसर्च के अंदर वो आती है सिलेक्षन ओफ प्रोब्लम यह देखे मैंने आपको पहले भी बताया था कि जहां पर रिसर्च का नाम आता तो उसमें सबसे पहली चीज आती है हमारा प्रोब्लम सिलेक्षन करना यान कि हमारे पास प्रोब्लम ऐसी होनी चाहिए जो बिलकुल नई हो और जिसका अभी तक समा और लोगों ने क्या-क्या समाधान खोजने की कोशिस की है उसके बाद आता है दोस्तों प्री कलपना मेटिंग हाइपो थीसिज अब देखे इसका मतलब यह होता है दोस्तों हम कोई भी काम सुरू करते हैं तो उसमें हमें थोड़ा अंदाजा होता है कि हमारा यह जो काम है इसका result यह निकलेगा यानि कि उसकी कलपना करते हैं ठीक है तो इसी तरीके से हमारी research के अंदर होता है जो भी हम problem लेते हैं तो उसका थोड़ा सा हम अंदाजा लगा लेते हैं कि इसका solution यह हो सकता है ठीक है यानि कि उसकी हम कलपना करते हैं पहले ही और उसके बाद आता है दोस्तों सोध की रूप रेखा त्यार करना यानि कि research design अब देखिए हम कोई भी काम करते हैं तो उसमें हम थोड़ा अंदाजा लगाते हैं कि हमारा जो एक काम है किस तरीके से होगा यानि कि उसे पूरे अच्छे तरीके से design करते हैं ठीक है तो इसी तरीके से हमारे amazon के अंदर होता है research design हमें पूरा design करते कि किस तरह से हमें research करनी है उसके बाग दोस्तो नमूना चैन यानि सम्पलिंग उसके बाद जैसे कि हम्मरे रिसर्च करने तो तो उसमें किन-किन लोगों को सामिल करना है किन-किन elements को लेना है वो सारी चीजे होते हैं तो उसे हम कहते हैं sampling यानि कि research के अंदर जो sample लिए जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं Sampling कहते हैं अब देखिए दोस्तों अगला स्टेप आता है हमारा सामगरी इकठा करना यानि कि डेटा कोलेक्शन यानि कि सैंपलिंग लेने के बाद में हमें ये जरूरी है कि हम अपनी रिसर्च का पूरा का पूरा डेटा इकठा करें उसके बाद आता है दोस्तों नमबर सेवन पे परी यह इसा हो रहा है यह नहीं हो रहा तो उसके बाद आता है दोस्तों नमबर आठे समान्य करण तथा व्याख्या करना यानि कि उसके बाद हमने यह देखे नमबर स्टेप ए हईपो थिस टेस्टिंग कर लिया यानिके हमने अपनी प्रीकलपना को देख लिया कि कैसे यह सही जा रही है गलत जा ओसके बाद हम उसे हम generalize करते हैं उसे हम थोड़ा simply way से देखने की कोसिश करते हैं समाने करने क कोसिश करते हैं अब एक exact निसकर्श निकालते हैं कि क्या निसकर्श निकला है हम़ी जो research है उससे उसके बाद में अगर हमारी research गलत है तो हम उसके दुबारा से काम करना शुरू कर देते हैं और अगर हमारी research सही है तो वो है कि हमारी final research हो जाते हैं तो उसके हम report बनाते और आगे फिर भ लेना और आपना लिखने की कोशिश करना बार बार याद करके और बिना देखिने की कोशिश करना क्योंकि इसम्हेंसे बहुत ज्यादा संभावन है दोस्तों Question आने की ठीक है तो इसकी प्रेक्टिस आपको करना बहुत ज्यादा जिरूरी है दोस्तों हमारी अगली रिसर्च आते है scientific research अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों सबसे पहले हम observation करते हैं ना कि selection of problem ठीक है ये ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि exam के अंदर confuse कर शकते हैं उसमें selection of problem भी दिया हुआ होगा लेकिन आपको ये देखना कि उन्होंने simple research पोची हुई है या फिर scientific research पोची हुई है तो अब इसमें देखे सबसे पहले observation आता है फिर formation of hypothesis आता है फिर experimental verification आता है उसके बाद formation of law and theories और अगर आप यहाँ पर हिंदी में पढ़ना चाहो तो यह हिंदी में भी पढ़ सकते हैं सहे विचरन भ्रामक संबंदों का विचरन समान्य करन और सिधानती करन ठीक है और दोस्तों अगर आपको यह PDF चाहिए तो यह PDF भी ले सकते हैं इसके लिए आपको हमारा paid ग्रूप जोइन करना पड़ेगा और लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और आगे हम देखते हैं दोस्तों किस तरह की research होते हैं उनके क्या क्या step होते हैं अब यह देखिए most important मैं बार बार कहता हुआ आ रहा हूँ यह है हमारी दोस्तों action research अब देखिए action research के step क्या क्या होते हैं इसके इसे हंदि में बात करें तो योजना निर्मान सबसे पहले निर्मान करते हैं फिर उसका किरियान वेन और फिर प्रेक्शन और फिर विमर्स और इंगलीस में इसे देखे तो सबसे पहले प्लान फिर एक्ट अवजर्व और रिफलेक्ट ये चार चीज आपको याद रखने की जरूरत है दोस्तों और इसी से आपका काम बन जाएगा और मैं बार बार कह र हैं दर हम कन्फ्यूज हो जाते हैं कि पहले एक्ट था या फिर प्लान था क्या था ऐसे इसके आपको प्रैक्टिस करनी है और आगे देखते हैं दोस्तों सोध निबंध के ततव यानि कि जो सोध निबंध होता है उसे हम किस तरीके से लिखते हैं उसके भी जो स्टैप है हैं वह थोड़े अलग है अब इसमें देखिए सोध निबंध में क्या होता सबसे पहले प्रस्तावना होते हैं फिर सहाइत्य पुनर विक्षन होता है फिर सोध प्रनालिया होते हैं फिर परिनावन और फिर चर्चा और निसकर्स ठीक है अब एक चोटी सी चीज यहां पर यह वह आती है कि सोध निबंध क्या होता है और यह सारी चीज़े क्या है तो इनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे दोस्तों आगे की जो वीडियो होगी कि सोध निबंध क्या होता है ठीक है और अब देखिए इसके अंदर स्टैप की बात चल रही थी हमारी तो यहां पर आप इंग्लिश में भी यह स्टैप देख सकते हैं इंट्रोडेक्शन और फिर रिटरेचर रिव्यू और रिसर्च मेट्रोजी रिजल्ट डिस्कुशन एंड कंक्लूजन ठीक है तो यह सारी चीज़े आप नोट कर सकते हैं उसके बाद आता है दोस्तों हमारा स्टैप अंदर क्या-क्या स्टैप होते हैं एक्स्प्लेनेशन ओफ अब्जेक्टिव और फिर सिलेक्शन ओफ टेक्निक सिलेक्शन ओफ सेंपल डेटा कॉलेक्शन डेटा क्लास्शिफिकेशन एंड एनलेसीज फिर है रिपोर्ट राइटिंग ठीक है और उसके बाद आती है हमारी दोस्तो नमबर छे पर रिशर्च प्रपोजल रिशर्च रिपोर्ट अब इसके अंदर होता है इंट्रोडेक्शन, एम, ओब्जेक्टिव, मैथलोजी, फाइंडिंग, कंक्लूजन और रिक्मेंडेशन यहाँ पर हिंदी में भी देख सकते हैं प्रस्तावना, लक्ष, उदेश्य, प्रविधी, निसकर्ष, तो फांस और संस्तूती ठीक है तो यह मेन मेन छेतरह की रिशर्च थी दोस्तो यहाँ से कोश्चन घुमा फिरा के पूछते हैं वो कभी सोधनिमंद में से कोश्चन देदेगा, कभी एक्षन रिसर्च में से कोश्चन देदेगा और तो कभी सिम्पल रिसर्च है तो इन सभी की जो स्टैप है वो हमें पता होना चाहिए कि सिम्पल के क्या होंगे और साइंटिफिक के क्या होंगे और वो confuse करने की कोशिस करेंगे जरूर करेंगे लेकिन आपको confuse होने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है और अगर किसी दोस्त को इस वीडियो में कोई भी बात समझ में नहीं आईए तो वो हमसे पूछ सकते हैं कोमेंट वॉक्स कज़रिये हम उनको सभी सवालों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे दोस्तों आज के लिए वसी तना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपन तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और घंटे का बटन जरूर दबाएए ताके आप हमारी आने वाली वीडियोज को असानी से देख सकें थैंक्यू दोस्तो